नमस्कार दोस्तों, Bazar Ki Khabar में आज आपका फिर एक बार स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है आज tata motors को लेकर और उसी की अपडेट आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, tata motors और एसबीआई की पार्टनरशिप को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, तो वीडियो में बने रहिएगा, सारी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं और मंडे के दिन tata motors के जो टारगेट निकल कर आए हैं वो भी आपको साथ शेयर करने वाले हैं। इसी के साथ tata motors के अंदर अभी आपको जो लगातार गिरावट देखने को मिली थी और अब मंडे के दिन यानी कि सोमवार के दिन शेयर्स के अंदर क्या टारगेट है, सारी चीज़ों को जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि शेयर मार्केट से जुड़ी सारी अपडेट आपको हमारे इस चैनल से मिलती रहे। दोस्तों, आज आपके सामने मैंने यहाँ पर tata motors का चार्ट ओपन कर रखा है। अगर आप इस चार्ट को एनालिसिस करेंगे तो इसके अंदर देख पाएंगे कि मार्केट के ओपन होने के बाद ही आपको tata motors के शेयर्स के अंदर एक बुलिश मूवमेंट देखने को मिल रहा है। यानी कि जैसे ही tata motors का शेयर्स यहाँ पर ओपन हुआ उसके बाद में ही फर्स्ट सेशन के दौरान ही आपको काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट आपको देखने को मिली। लेकिन यहाँ पर जो tata motors की क्लोजिंग आई है वो काफ़ी अच्छी क्लोजिंग निकल आई है, यानी कि एक पॉजिटिव क्लोजिंग हम इसे कह सकते हैं। जिसका एक रीज़न तो मैंने हमारी लास्ट वीडियो में भी शेयर्स करा था, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम करो, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, एक बहुत बड़ा डिसीजन निकल कर आया है जो कि टाटा ग्रुप के फेवर में निकल कर आया है। उसका भी यहाँ पर बहुत बड़ा टाटा ग्रुप के अंदर इम्पैक्ट पड़ा है। और उसी के साथ एसबीआई को लेकर भी अभी रिसेंट में एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, जिसका इम्पैक्ट आपको मंडे के दिन tata motors के अंदर देखने को मिल सकता है। सबसे पहले tata motors के आज के ट्रेडिंग सेशन के बारे में बात कर लेते हैं। tata motors का शेयर्स आज 290 पर ओपन हुआ, 301 रुपीज़ का इसने हाई बनाया और 290 का इसका लो था। अगर आज आप tata motors की क्लोजिंग देखेंगे तो टू नाइन्टी सिक्स रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे की क्लोजिंग आज आपको tata motors के अंदर देखने को मिली है। और अगर पॉइंट्स में बात करें तो साढ़े ग्यारह पॉइंट की तेज़ी आज आपको tata motors के शेयर्स के अंदर देखने को मिली है, जो कि एक काफ़ी अच्छी क्लोजिंग है और जिसका यहाँ पर शेयर होल्डर्स और जितने भी नए इन्वेस्टर्स हैं वो काफ़ी टाइम से यहाँ पर वेट कर रहे थे, क्योंकि उनके कंटिन्यूसली यहाँ पर कमेंट भी आ रहे थे कि क्या सर, क्या सर tata motors अब इस लेवल से बाय करना चाहिए या फिर ये यहाँ से और नीचे गिरेगा। तो मैंने आपको कहा है कि आपको tata motors का शेयर्स जिस भी प्राइस लेवल पर अभी देखने को मिल रहा है वैसा आपको फ्यूचर में देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको उस शेयर्स को डेफिनेटली एक बार एनालिसिस करना चाहिए, अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। और जो भी आपका टारगेट है, यानी कि अगर आप 290 के लेवल से भी बाय करते हैं तो भी ये शेयर काफ़ी अच्छा शेयर से, बहुत पॉजिटिव शेयर से और लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। इसी के साथ जो आज की बड़ी अपडेट निकल कर आई है एसबीआई और tata motors की, उससे जान लेते हैं। Tata Motors signs 3 year MOU with SBI for financing light commercial vehicle. जी हाँ दोस्तों, tata motors ने यहाँ पर 3 इयर्स का एमओयू एमओयू साइन कर लिया है एसबीआई के सा, साथ में काय के लिए financial financing light commercial vehicles, यानी कि कमर्शियल व्हीकल्स पे अब एसबीआई फाइनेंस करेगा और किसको, tata motors की कमर्शियल व्हीकल्स को। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है। आगे आप पढ़ सकते हैं, इसमें लिखा है the collaboration with State Bank of India will allow Tata Motors commercial vehicles customers to avail of loans in a hassle free manner. Tata Motors on Friday said it has signed a 3-year MOU, Memorandum of Understanding, with the State Bank of India to offer financial assistance for the purchase of the company's range of small and light commercial vehicles. The collaboration with State Bank of India will allow Tata Motors commercial vehicle customers to avail of loans in a hassle manner, as well as access SBI's unique technology laden offering, the company said in a statement. तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। इसी में आगे लिखा है it will also introduce easy loan structured scheme which will help mitigate the cost difference between BS4 and BS6 vehicles for both down payment as well as the EMI of the vehicle, it added. तो यहाँ पर बहुत सारे नए फीचर्स भी यहाँ पर एसबीआई ने इंसर्ट करे हैं जो यहाँ पर उनकी लोन की प्रोसेस है उसके अंदर, जिसका बेनिफिट कस्टमर्स को आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो एमओयू साइन हुआ है tata motors और एसबीआई के अंदर, जो कि यहाँ पर 3 इयर्स का एमओयू साइन हुआ है, उसका बेनिफिट कस्टमर्स को काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन ये अभी सिर्फ कमर्शियल व्हीकल्स के लिए, पैसेंजर व्हीकल्स के लिए नहीं है, लाइट और हैवी कमर्शियल व्हीकल्स के लिए यहाँ पर ये एमओयू साइन हुआ है। इसी में आगे लिखा है the two business entities will exercise SBI contactless lending platform technology to ensure uniformity. तो यहाँ पर tata motors की तरफ से आज यानी कि इवनिंग की या अपडेट निकल कर आई है एमओयू की, जो यहाँ पर एसबीआई और tata motors के बीच साइन हुआ है। तो इसका इम्पैक्ट आपको मंडे के दिन जब बाजार ओपन होगा, मार्केट ओपन होगा, उसके अंदर tata motors के शेयर्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो आपको किन लेवल्स का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, आइए उसे भी जान लेते हैं। सबसे पहले अगर शेयर के प्राइस की बात करें तो शेयर tata motors की शेयर की प्राइस अभी अपने 52 वीक के हाई से 16.97% नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन उम्मीदें लगाई जा रही है कि बहुत जल्द आपको 52 वीक का जो हाई है tata motors का 350 के अकॉर्डिंग, 350 के अप्रॉक्स, वो भी बहुत जल्दी अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है। इसी के साथ अगर बात करें tata motors के लास्ट वन मंथ के परफॉर्मेंस के बारे में, तो tata motors ने लास्ट वन मंथ के अंदर minus eight point two two percent का यहाँ पर रिटर्न्स दिया है। यानी कि बात करूँ मैं अगर तो ओवरऑल लॉस का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है tata motors के शेयर्स ने। लेकिन इसी के सामने अगर निफ्टी फिफ्टी का अगर आप देखेंगे तो निफ्टी फिफ्टी ने यहाँ पर zero minus zero point one five percent यहाँ पर अपने इन्वेस्टर्स को लॉस दिया है। तो अगर आप देखेंगे तो tata motors ने काफ़ी ज़्यादा लॉस दिया है यहाँ पर अपने इन्वेस्टर्स को, लेकिन ये उनके लिए पैनिक का समय है जो यहाँ पर शॉर्ट टर्म का माइंडसेट करके आए, यानी कि जो इंट्राडे सेशन करते हैं उनके लिए यहाँ पर दिक्कत है। लेकिन यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म का माइंडसेट करके आए हैं उनके लिए किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ जो tata motors के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली है उसके पीछे की वजह है मार्केट क्रैश। जी हाँ दोस्तों, कंटिन्यूसली आपको यहाँ पर इस मंथ के अंदर मार्केट क्रैश होते हुए देखने को मिला है, जिसका इंपैक्ट आपको tata motors के शेयर्स के ऊपर भी देखने को मिला है। अभी भी जो tata motors की टेक्निकल रेटिंग आ रही है वो डेली बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मूविंग एवरेजेस और टेक्निकल इंडिकेटर्स बियरिश ही देखने को मिल रहे हैं। हालांकि मूविंग एवरेजेस क्रॉस वर्स आपको न्यूट्रल देखने को मिल रहे हैं। ओवरऑल अगर बात करूं मैं आपको तो यहाँ पर tata motors के शेयर्स को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीदने के लिए सबसे अच्छा पिक टाइम है, लेकिन tata motors को बेचने के लिए आप यहाँ पर, मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करना चाहूँगा कि आपको यहाँ पर लॉस बुक करके बाहर हो जाना चाहिए, क्योंकि जो यहाँ पर tata motors के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले हैं उसका काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट आपको शेयर्स प्राइस पे देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ अगर शेयर प्राइस की वीकली परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो टेक्निकल रेटिंग वेरी बुलिश निकल कर आ रहे हैं, चाहे मूविंग एवरेजेस, टेक्निकल इंडिकेटर्स या मूविंग एवरेजेस क्रॉसवर्स, किसी भी इंडिकेटर्स के बारे में बात करूं सारी चीज़ें आपको यहाँ पर वेरी बुलिश देखने को मिल रही है। और इसी के साथ अगर मंथली भी अगर आप देखेंगे टेक्निकल रेटिंग तो वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अगर हम शेयर्स की बात करें तो शेयर्स के अंदर काफ़ी अच्छे मूवमेंट है, लेकिन इंट्राडे के लिए ये शेयर्स अभी सही नहीं है, तो आपको इंट्राडे के सेशन के हिसाब से इस शेयर को अवॉइड करना चाहिए। अगर आप इंट्राडे सेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए टाटा पावर और या फिर टाटा ग्रीन अभी सबसे अच्छे शेयर्स बने हुए हैं इंट्राडे सेशन के लिए। tata motors के अंदर अगर वॉल्यूम बेस्ड काम भी देखेंगे तो वॉल्यूम बेस्ड काम भी tata motors के अंदर बढ़ गया है, यानी कि आज भी एनएसई और बीएसई के अंदर लगभग 8 करोड़ की क्वांटिटी ट्रेड हुई है। और उसके पीछे का रीज़न यही है कि यहाँ पर अभी सबसे ज़्यादा बायर्स हावी हैं, क्योंकि जिस शेयर प्राइस पर tata motors का शेयर ट्रेड कर रहा है उस शेयर प्राइस पर यहाँ पर जितने भी लेवल्स देखे जा रहे हैं वो सिर्फ बाइंग के लेवल्स निकल कर आ रहे हैं। तो यदि आप भी tata motors के शेयर्स को खरीदना चाहते हैं तो 290, 295 के लेवल पर ये शेयर्स बिल्कुल सही समय है आपके खरीदने के लिए, लेकिन आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म का माइंडसेट करके चलना होगा, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ आ गई होगी। अगर आप किसी भी शेयर्स को खरीदना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लें, उसी के बाद किसी भी शेयर्स को खरीदें या बेचें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।